Very good morning to you all. इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम शशांक याग्निक है। हर रोज़ की तरह ये सेगमेंट आप सबके लिए है जहां पर खेल जगत की जो भी कुछ बड़ी बड़ी खबरें रहती हैं, जो भी कुछ लेटेस्ट न्यूज़ रहती हैं क्रिकेट फील्ड से, वो सब मैं आपको बताता हूं ताकि आपको इस छोटे से वीडियो में क्या कुछ बड़ी बड़ी खबरें हैं सब पता चल जाए, खेल जगत में क्या कुछ चल रहा है इसकी पूरी जानकारी मिल जाए और आपको कहीं और जाने की ज़रूरत ना पड़े। ना कोई अखबार देखना है, ना कोई और वीडियो देखना है, सिर्फ इस वीडियो को देखिए और खेल जगत की आपको जो भी मेजर न्यूज़ हैं वो सब मिल जाएगी। तो जल्दी से शुरुआत कर लेते हैं आज की सबसे पहली खबर के साथ में। और सबसे पहली खबर है रवि शास्त्री का बीसीसीआई को एक सजेशन। अब आपको पता है कि जसप्रीत बुमराह चोटिल हो गए हैं, नहीं खेल पाएंगे वो T20 world cup में। दीपक चहर भी इंजरी के चलते T20 world cup से बाहर हो चुके हैं। अब ऐसे में रवि शास्त्री का बीसीसीआई को एक सजेशन है। उन्होंने बोला है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके टॉप प्लेयर्स जो हैं वो ओवर एग्जर्ट कर रहे हैं, ज़्यादा उनको खेलने खेलना पड़ रहा है, तो ऐसे में आईपीएल के कुछ मैचेस में उनको बाहर बिठा दिया जाए और उनको कुछ मैचेस में ही खेलने की परमिशन दी जाए, जिससे कि उनको प्रॉपर रेस्ट भी मिलेगा और वर्कलोड जो मैनेज होता है वो एक अच्छी तरह से सामने निकल करके आ पाएगा कि किस तरीके से प्लेयर की वर्किंग हो रही है, किस तरीके से प्लेयर का खेलना हो पा रहा है, कितना फिटनेस उन लेवल उनका किस तरह से चल रहा है। तो एक ये सजेशन दिया हुआ है और आ, उनका ये जो सजेशन है, सौरव गांगुली तो अब कुछ दिनों के लिए ही बीसीसीआई के प्रेसिडेंट रहेंगे, लेकिन उनके बाद में रॉजर बिन्नी का नाम सबसे ऊपर आ रहा है और उन्होंने ही अब तक खाली नॉमिनेशन फाइल किया है प्रेसिडेंटशिप के लिए। तो रॉजर बिन्नी के लिए एक तरह से सजेशन होगा कि आने वाले आईपीएल में क्या कुछ ऐसा होता है, क्योंकि आपको पता है दीपक चहर भी इंजरी के इंजरी जो उनको हुई थी हैमस्ट्रिंग इंजरी आईपीएल, उसकी वजह से वो नहीं खेल पाए थे। और उससे पहले रविंद्र जडेजा को भी शोल्डर इंजरी हुई थी, नी इंजरी हुई थी। इस तरह से इंजरीज चलती रहती हैं और आईपीएल में भी इंजरीज होती हैं। तो ऐसे में रवि शास्त्री का ये सजेशन है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं और अगली खबर है इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के ऊपर एक और बयान, और वो बयान आया है रमीज़ राजा की तरफ से। अब इंडिया वर्सेस पाकिस्तान ये जो राइवलरी रहती है तो काफ़ी समय से चली हुई आ रही है, लेकिन रमीज़ राजा ने ये बोला है कि इंडिया और पाकिस्तान अगर दोनों ही टीम्स में अगर आप डिफरेंस देखें तो आपको यहाँ पर पाकिस्तान की टीम से आगे आपको दिखाई देगी भारतीय टीम, क्योंकि भारतीय टीम की जो बल्लेबाजी है उसमें डेप्थ है और बल्लेबाजी की बात करें, स्किल सेट की बात करें तो पाकिस्तान से भारत कहीं ज़्यादा आगे है, ऐसा रमीज़ राजा ने कहा है। अब उन्होंने साथ साथ एक बात और कही है कि जो वर्ल्ड कप में कभी भी भारत को नहीं हरा पाया था पाकिस्तान, एक बार हरा दिया है, तो एक ये जो माइंडसेट था उसको चेंज करने वाली बात थी और वो हमारे युवा कप्तान बाबर आजम ने पूरा किया है। और अब स्किल सेट की जहाँ पर बात है तो वहाँ पर फिर भारतीय टीम पाकिस्तान से यहाँ पर आगे दिखाई देती है। तो एक खबर ये थी। इसके बाद बात कर, करते हैं अगली खबर की। तो फिर अगली खबर है वो है सूर्य कुमार यादव से जुड़ी हुई। अब सूर्य कुमार यादव को लेकर के डेल स्टेन ने एक बयान दिया है। डेल स्टेन ने बोला है कि सूर्य कुमार यादव आपको इंडियन ए बी डिविलियर्स के तौर पे दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके के उनके शॉट सिलेक्शन हैं, जो 360 डिग्री में वो खेलते हैं और ए बी डिविलियर्स की पूरी पूरी वहाँ पर याद आती है। तो इंडियन वर्जन है ए बी डिविलियर्स का सूर्य कुमार यादव, और जो T20 world cup है वहाँ पे सूर्य कुमार यादव पर सबकी नज़रें रहेंगी और player to watch out for अगर देखा जाए पूरे टूर्नामेंट में तो वो सूर्य कुमार यादव रहेंगे, ऐसा डेल स्टेन ने कहा है। इसके बाद बात करते हैं अगली खबर की। तो फिर अब आपको पता है कि जसप्रीत बुमराह के चोटिल होने के बाद से रिप्लेसमेंट की बात लगातार चल रही थी, तो Mohammed Shami T20 world cup के लिए तैयार हो गए हैं, निकल गए हैं, निकलने वाले थे, मतलब कल इंडिया में ट्रैवल वो कर रहे थे, उसके बाद आज उनको एक्चुअली निकलना है। साथ में उनके मोहम्मद सिराज जाएंगे और शार्दुल ठाकुर भी जाएंगे, जो कि रिजर्व प्लेयर दीपक चहर के रिप्लेसमेंट के तौर पर हैं। तो देखना होगा कि बुमराह की जगह शमी और सिराज में से कौन ले पाता है। तो इस तरह से ये कुछ खबरें थी। एक खबर और आई हुई है, हालांकि कल वो दोपहर में ही आ गई थी। अब पाकिस्तान की टीम को एक अच्छी चीज़ उनके साथ हुई है कि एक गुड न्यूज़ उनको मिली है, और वो गुड न्यूज़ ये है कि शाहीन शाह अफरीदी को फिट डिक्लेयर कर दिया गया है और वो 15 अक्टूबर को पाकिस्तान स्क्वाड को ज्वाइन कर लेंगे और जो वार्म अप मैचेस हैं उसमें आपको शाहीन अफरीदी खेलते हुए दिखाई देंगे। तो इस तरह से टॉप 5 न्यूज़ जो थी आज की वो सब मैंने कवर की है और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो उसको प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए, कमेंट करके आप अपना फीडबैक भी दे सकते हैं और रमीज़ राजा ने जो बयान दिया है उससे आप कितने ज़्यादा सहमत हैं प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है। आप सबका इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए गुड बाय।